नमस्कार आपके साथ मैं हूँ अर्पितार रियाद। तो महिला ने लोगों के साथ भी गाली गलोच की। एक स्कूटी सवार को रोका था जब ये दोनों बिना हेलमट लगाया आ रहे थे और उसके बाद जेबरा क्रॉसिंग क्रॉस करके ये लोग आगे खड़े होगे जबकि रेड लाइट पर जेबरा क्रॉसिंग से पीछे खड़े हुआ हमेशा ट्राफिक पुलिस देते हुआ ही और इसको लेकर जब इन्हें रोका गया तो ये जो महिला पीछे बैटी थी ये तुरंत ही पुलिस वालों पर बिफर पड़ी और गुस्ते में इतने जो ट्र सुलुक की करी उन्हें धटका देने लगी और उसके बाद काफी धंक्या भी देने लगी जिसके बाद ट्राफिक पुलिस लगातार मनाते रही आसपास खड़े लोगों की भीड वहां पर जमा हो गए थी और उन्होंने भी उन दोनों को समझा है कि आप ट्राफिक पुलिस सेशन मायापूरी में की गई जिसके बाद वनों को गरफतार कर लिया गया हाला कि अप्टुलिस का कहना है कि 166 बटे 353 के तहट उनको गरफतार किया गया है वहीं साथ ही जो प्रॉपर्डी डिलियर है उसको लेकर यह जो आरूपी अनिल है वो प्रॉपरी डिलिंग का काम अप्टुलिस के मनाली में भी बारेश और भारी बारिश के वज़े से नदियों का जलस्तर बढ़ गया वन विहार में नदी की दूसरी तरफ असे लोगों को बचाने के लिए पुलिस और फायर ब्रिगेट के लोगों ने लोखे का पुल बना कर और रसी की मदद से उन लोगों को बाहर निकाला जो लोग वहां पर फसे हुए थे तो हिमाचर प्रदेश के तस्वीरें किस तरीके से भारी बारिश के कारण वहां इस्तिती ऐसी हो गई इस चारो तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है वन विहार में नदी की दूसरी तरफ फसे लोगों को बचाने के लिए पुलिस और फायर ब्रिगेट के जो लोग हैं उन्होंने जिस तरीकी के तस्वीर आप देख रहे हैं लोगे का बकायता एक ये पुल बनाया है और रसी क की मदद से लोग जो दूसरे छोर पर फसे हुए थे उन्हें वहां से निकाला जा सका है कि तुमाचर प्रदेश के मनाली की ये तस्वीरे हैं वहां पर भी भारी बारिश हो रही है जिसकी वजह से जो नदियों का जलस्तर है वो बढ़ गया है और इसी के चलते लोगों को इस छोर से उस छोर पहुचने में काफी दखते हो रही हैं ऐसे में जो पुलिस और फायर ब्रिग्रिट के लोग हैं उन्होंने पहले एक लोहे का पुल जिस पर आप एक व्यक्ति को चलते हुए देख रहे हैं ये लोहे का पुल बनाये गया और साथी साथ रस्ती की मदद स से एक छोड से दूसरे छोड तक लोगों को पहुचाने का काम पुलिस और फायर ब्रिग्रिट के लोग करते नजर आए हिवांचत अदेश मनाली की ये तस्वीर है हुआए नेपाल में लगातार हो रही भारी बारुष की वज़े से काट मांडो और और महाकाली में नदियों में भारी उपान के वज़े से नदिया अपने साथ बिजली के खंबेख पुल और पेड़ तम अपने साथ भाकर ले जा रही है नेपाल में अब तक करीब 80 लोगों की मौत हुई है और 56 लोग लापता है तो नेपाल की ये तस्वीरे काटमांडो की किस तरीके से वहाँ पर भी जो नदियां है वो उफान पर है कई नदियां अपने खत्रे के निशान से उपर भी बह रही है आसपास के जो इलाके हैं उन्हें उसने अपनी चपेक में ले लिया और किस तरीके से ये तस्वीरे आप देखिए कि पूरा पूरा जो सड़क है जो इलाका है आसपास का पानी अपने बहाव के साथ इनको बहाता हुआ लेता जा रहा है जो बिजली के खंबे हैं पुल है पेड़ हैं ये सब नदियां जो हैं उनका बहाव इतना तेज है कि अपने साथ इन सब को बहाते हुए नजर आ रहे है मुताल के काटमांडू की ये तस्वीरे और जो नदियां हैं वो उफान पर हैं और जिसके चलते तस्वीरों में आप देख पारे होंगे पेड़, बिजली के खंबे, पुल जो भी नदियों के राखते में आ रहा है इनका बहाव इतना तेज है कि ये नदियां अपने साथ इनको बहाकर ले जा ले है